Hello everyone, welcome to Abhipedia Banking. और जो भी स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं बैंकिंग के एग्जाम के लिए, तो उनके लिए हम स्टेप बाय स्टेप प्रिपरेशन करवा रहे हैं। लास्ट क्लास के अंदर Simplification हमने डिस्कस किया था। बैंकिंग एग्जाम के अंदर देखिए Simplification, Approximation दोनों ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, specially when you are giving the exam of prelims, okay, और and in the prelims you are giving for clerical exam, okay, in that case Simplification के आपके 10 टू 15 क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं एग्जाम के अंदर। बट जब हम बात करते हैं पीओ की, in that case there is possibility कि हाँ आपको Simplification की जगह Approximation के क्वेश्चंस मिलते हैं, ओके। तो हमने Simplification, Approximation वैसे तो दोनों ऑलमोस्ट एक जैसे हैं, थोड़ा सा जो डिफरेंस आ जाता है वो कहाँ पे आ जाता है, in case of Simplification you have to find out the correct answer, okay, all the calculations should be done. But in case of Approximation there is no need to calculate the correct answer. Means कि हम जो values हैं approximate values अपने question के अंदर use कर सकते हैं and finally जो answer है that can be also approximate. There is no need to uh, find out the correct calculations, means कि exact value find out करने की जरूरत नहीं होती है, ओके। तो जब हम बात करते हैं बेटा Approximation की, लाइक this, हाँ जी, we have some questions based on Approximation. First of all you will use the same formula of BODMAS, okay, करना है then of yes BODMAS means bracket of division, multiplication, addition and subtraction, okay, ये हम यूज करेंगे सेम। इसके अलावा अगर किसी क्वेश्चन के अंदर आपको मिलता है क्या, square, square root, cube, cube root, means कि इस तरह का एक्सप्रेशन है तो पहले आप उसको सॉल्व करोगे, ओके। तो अब देखिए यहाँ पे हम अगर क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन के अंदर बेटा आप देख रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है, हाँ जी, जो वैल्यूज है वो पॉइंट्स में आपको दिखाई दे रही है। जो वैल्यूज है वो किसमें, पॉइंट्स में है। जैसे कि आपके पास है 111.04, sorry 01. In that case we know that 01 is very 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 minor value as compared to 1. In that case what we will do? Yes, Approximation की बात हो रही है, means कि we will take only 1 1 1. There is no need to calculate the correct value, okay. So यहाँ पे 41 plus, अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो क्या आ रहा है आपके पास 4.96. So always remember, अगर पॉइंट के बाद में आपको 5 या 5 से ज्यादा वैल्यू मिल रही है, in that case try to take it what, yes, अगर आपके पास में मोर देन 5 है then next नंबर आप ले लो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे 4.9 है, we can consider it as 5।
ओके, तो यहाँ पे आप इसको 5 ले सकते हो। If it is less than 5 in that case हम क्या लेंगे, 4 कंसीडर कर लेंगे, सिंपल। दूसरा जो पॉइंट है कि हाँ अगर पॉइंट फाइव में in that case it depends कि जहाँ से हमें लगता है कि मेरी कैलकुलेशंस हमेशा इसके ऊपर रिजिड नहीं रहना हमने कि हाँ सेम रखना है। ऐसा है कि कई बार ना कैलकुलेशन में जो कुछ वैल्यूज कैंसिल आउट वगैरह हो रही होती हैं, तो उस केस के अंदर जो आपको इजी लगे कि हाँ यहाँ से मेरी कैलकुलेशंस इजी बन रही हैं, तो आप वो वैल्यू भी ले सकते हो। ओके, तो अब देखिए यहाँ पे हम फिर क्या कंसीडर करेंगे, इसको तो हम कंसीडर करेंगे 5 and 5 square is equal to what, this is 25। Here you will consider zero two point zero zero nine है, दैट मींस कि we will consider at 2, so 2 square is equal to 4। सभी का सम करेंगे, सभी का सम करेंगे, वैल्यू क्या आ गई, 4 plus 5 9 10 11। Okay, yes this is 181, so answer will be 181। Okay, so option C will be the correct answer. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। यस, अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि सबको सोल्व करने से पहले अगर ब्रैकेट के अंदर आपके पास वैल्यू है या फिर स्क्वायर के अंदर वैल्यूज है, स्क्वायर रूट के अंदर वैल्यूज है, तो उसको पहले माइंड में रखना है। तो अब जैसे यहीं पे हमारे पास में यहाँ पे बेटा देखो ये जो है स्क्वायर रूट में क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे भी स्क्वायर रूट के अंदर क्वेश्चन मार्क है। ओके, तो इनको हम एक साइड ले आते हैं। जब हम इसको एक साइड लेके आते हैं, पहले तो इसको कन्वर्ट कर लो। ये हो गया हमारे पास 109 question mark minus sixty one divided by, इसको क्या लिख सकते हैं, 21 into question mark is equal to 48 question. Okay, अब क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क को एक साइड रख लेते हैं। अब अगर मान लो लेते हैं इसको हम लेके आते हैं इधर, तो उसके बाद में हमारी वैल्यूज क्या हो रही है बेटा, माइनस हो रहा है, माइनस करोगे 9 minus eight is equal to 1 and 10 minus 4 is equal to 6 is equal to, अब ये वाली जो वैल्यू ये इधर चली जाएगी, तो क्या हो गया आपके पास में 61 21 into square root. Clear. अब यहाँ पे देखो ये जो 61 है ये इसके साथ में कैंसिल आउट हो रहा है, कैंसिल आउट हो रहा है। इधर वैल्यू किसमें है, स्क्वायर रूट के अंदर, इधर क्या है direct value. So squaring both side करेंगे। जब हम स्क्वायरिंग बोथ, यहाँ पे अपने पास में जो वैल्यू है, हाँ जी, तो यहाँ पे बेटा इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो एक और बात बताते हैं, यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड करने की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे देखो वैल्यू क्या आ रही है आपके पास में, this is one by twenty one into, अब ये जो एक क्वेश्चन मार्क आप ऐसे कह सकते हैं this is equal to what, ऐसे लिख सकते हैं ना। ओके, हमें पता है कि root two into root two अगर मैं करती हूँ तो यहाँ पे मेरे पास में जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी आपके पास में, 2 आएगा।
कोई इश्यू इसमें? तो यही सेम मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ कि यहाँ पे मेरे पास में क्वेश्चन मार्क है, तो अगर मैं यहाँ पे इसको ऐसे लिख दूं देन कोई इश्यू नहीं। ये बेटा इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया, ये इधर चला गया। 21 is equal to square root of x, squaring both side करेंगे, so x will be equal to 441। So answer क्या आ जाएगा आपके पास, 441 will be the correct answer. Yes बेटा, 441 will be the correct answer. Okay, कोई भी माइनर सा डाउट हो, अब ये जो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं मैं मेनली प्रैक्टिस मांगते हैं, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही फास्ट और एक्यूरेसी के साथ आप कर पाओगे। दोनों चीजें हैं बेटा, प्रैक्टिस प्लस आपके पास में एक्यूरेसी। अब देखो यहाँ पे क्या है आपके पास, 1332.89 है, पॉइंट के बाद क्या आ रहा है 8, सो अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या लेंगे हम, 1333। Here 171.9, so we can write here 172. 17 plus square root of question mark is equal to 19 1691 बन जाएगा। क्या है 1690 है, पॉइंट के बाद आ रहा है आपके पास 87, 87, दैट मीन्स कि हम इसको क्या कंसीडर करेंगे 91। ओके, हाँ जी, कोई भी इसके अंदर डाउट आ रहा हो? अब देखो इसको आप सॉल्व करोगे, सॉल्व करोगे तो वैल्यू यहाँ पे आपके पास में क्या बन रही है, ये करेंगे हम इसको करते हैं तो ये हो जाएगा बेटा अपने पास में 792, then 2 13 and 15 is equal to question mark. अगर क्वेश्चन मार्क को बेटा मैं इधर लेके आती हूँ, एक मिनट एक स्टेप ऐसे कर लो आप इसको। अब मैं कह रही हूँ इस क्वेश्चन मार्क को एक साइड रख लेते हैं, बाकी टर्म्स को दूसरी साइड ले जाते हैं। तो question mark is equal to 19 15 22। Okay, so यहाँ पे अपने पास में वैल्यू क्या आ जाएगी, this will be equal to 9 and 6 and 1। अब यहाँ पे क्या आ रहा है आपके पास में, स्क्वायर, स्क्वायर को रिमूव करेंगे तो क्या करेंगे, square root both side, square root both side, square root both side, that means कि question mark is equal to square root of 169 is equal to 13। So answer will be equal to 13। Okay, clear, कोई डाउट? नेक्स्ट देखते हैं। Yes, this is the next question. क्या है क्वेश्चन? हाँ जी, परसेंटेज में वैल्यू गिवन है आपके पास में, क्या है परसेंटेज। ओके, तो अब पहले एक बार क्या करते हैं हम, जो वैल्यूज आपके पास में पॉइंट्स में है, first of all you will convert it into simple form. Okay, so this is 150 zero nine, after point we have zero nine, so we can eliminate it. Simple क्या लिखेंगे, 150 आ जाएगा, 150, सो 150% ऑफ 20 प्लस इसको क्या करोगे आप, yes 323 plus question mark square root and this is 8.9, 8.9, that means we can write it 9. Okay, अब ये है हमारे पास में, अगर मैं कहूँ one seven, one fifty percent of 20 या फिर 20% ऑफ 150 से थिंग इज सेम, हम यहाँ पे डायरेक्टली क्या लिखेंगे, this will be 30, this will be 19, okay, plus question mark square root is equal to 81. Values को सबको एक साइड लेके आओ, माइनस थर्टी माइनस नाइनटीन माइनस नाइनटीन, तो यहाँ पे अपने पास में वैल्यू क्या बनेगी, हाँ जी, this will be what, 2, okay, 8 से 5, 5 से 1 3। सो बेटा यहाँ पे आपके पास क्या है, स्क्वायर रूट में वैल्यू है। जब स्क्वायर रूट को रिमूव करना है क्या करेंगे, squaring both side, squaring both side, so this will be question mark is equal to 32 square, 32 square क्या होगा, 1024, so this will be equal to 10, so answer will be equal to what, 1024 will be the correct answer. हाँ जी, क्लियर है सभी को? तो देखिए Approximation डिफिकल्ट लग रहा है, इट इज नॉट डिफिकल्ट, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको चाहिए। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्या है, 15.08% ऑफ 149.92, 0.92, you will take it 150, okay, so 56% of 150 plus उसको क्या कंसीडर करोगे, 28 into 7, 11 is to 1 by 9%, this is equal to what, this is 1 by 9. अगर हम इसको fraction percentage to fraction convert करते हैं, दिस इज 1 बाई 9। वैसे भी अगर हम देखेंगे तो ये क्या होता है, 99, 100, 100 बाई 9 परसेंटेज को करते हैं तो बेटा क्या आ जाता है, 1 बाई 9। You can directly write here. ये कुछ वैल्यूज है, ये मैंने आपको जो परसेंटेज का कंसेप्ट बताया था तब भी कहा है कि इसको उनको लर्न करना आपने, बिकॉज एग्जाम में कई बार टिपिकल वैल्यूज आ जाती हैं, तो उस केस के अंदर अगर आपको ये वैल्यूज लर्न है आप डायरेक्टली पुट कर सकते हो। जैसे ये, ये इसकी जगह पे सीधा लिखो आप 1 बाई 9 ओ, यहाँ पे क्या पॉइंट के बाद 9 है, so you will write 999।
ओके, तो अब ये वैल्यू क्या होगी, 56% ऑफ 150, और you can say 150% of 56, that means कि 3 बाई 2। ओके, सो 3 बाई 2 करते हैं हम इसका, तो कितना बनेगा बेटा, 3 बाई 2, 84 प्लस, अब इसको देखो यहाँ पे अगर मैं इसको ऐसे लिख लूँ सेवन इंटू फोर, कोई इश्यू, 28 को, ये मैं आपको बता रही हूँ कैलकुलेशन कैसे फास्ट करेंगे। तो एक सेवन बेटा ये आ गया, 2 यहाँ पे आ गया, दिस विल बी 14। कैसे किया, क्लियर है? यस, माइनस ये हो जाएगा आपके पास 1 1 1, so value will be equal to what, this will be, hmm, yes, this will be 8 and 9 minus 1 1 1, value will be negative minus 13, तो minus 13 will be the correct answer. कोई डाउट किसी को? ये कैसे लिखा, देखिए अगर हम इसकी बात करें, दिस इज लाइक दिस ना, डन, इस तरह से कर लेंगे तो बात तो वहीं पे ही आ रही ना बेटा, ये देखो। और अगर इसको भी देखें तो एक तो तरीका ही हो गया कि हाँ पहले आप पूरे को करोगे मल्टीप्लाई, इससे अच्छा इसको हम पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, इसके फैक्टर्स बना लेते हैं। This is seven into four into seven, seven seven का एक पेयर बन गया, फोर का स्क्वायर रूट हो गया टू, तो ये हो गया टू, कितना आ गया आपके पास 14। Okay, I hope now it is clear. Next देखिएगा, हाँ जी, नेक्स्ट देखो क्या है आपके पास वैल्यू 255.98 divided by 5.9, then 729.032 divided by 8.98 into 415 by 4.99 is equal to question mark into 10। Okay, तो अब यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या करेंगे, इनको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो दिस विल बी 256 डिवाइडेड बाई 6, इसको क्या लिखेंगे 729 divided by 9 into 415 divided by 5 is equal to question mark into 10। Okay, cancel out कर लो जो जो कैंसिल आउट हो रही है। हाँ जी, ये जाएगा बेटा अपने पास में 2 से कैंसिल आउट हो गया। ओके, तो ये हो गया हमारे पास, इसको अगर मैं लिखती हूँ तो ये हो गया आपके पास में 4, 2 से 3, ठीक है, और 2 से ओके 8, ठीक है, 3 से इसको कैंसिल आउट कर लो, Okay, बस अब क्या है, अब तो कुछ भी नहीं रह गया आपके पास में, जस्ट कैलकुलेशन करनी है and you will get the answer. Okay, just multiply करना है आपने, मल्टीप्लाई करना है and you will get the answer. Done. कोई डाउट? हाँ जी, कोई भी माइनर सा डाउट? नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आ रही है अपने पास में वैल्यूज क्या है, six seventy five point nine nine. तो इसको क्या लिख सकते हैं, हमें पता है स्क्वायर रूट सिक्स, अगर हम सेवेंटी फाइव लेते हैं तो कुछ भी नहीं बनता है ना। तो अगर हम लिखते हैं इसको यहाँ पे सिक्स सेवेंटी सिक्स, ओके, फिर तो ये स्क्वायर रूट हो जाएगा आपके पास में किसका, ट्वेंटी एट का हो जाएगा, ट्वेंटी एट का हो जाएगा आपके पास में। तो हम इस तरह से ही वैल्यूज लेंगे, इसको ऐसा हम लिख ले लिखा, आ, ये हो गया आपके पास में ट्वेंटी सिक्स का जाएगा ना बेटा, हाँ जी ट्वेंटी सिक्स हो गया ये आपके पास में, और ये, ये हो जाएगा आपके पास में, ये ट्वेंटी एट का हो जाएगा जस्ट। क्लियर। अब जो स्क्वायर रूट है, स्क्वायर स्क्वायर रूट हंड्रेड तक मैंने आप लोगों को सारे सिखाए थे, है ना, कैसे करना है, तो डायरेक्टली आप कर सकते हो, ट्रिक बताई है मैंने यहाँ पे भी आपको। तो अब देखो पहले तो ये देखते हैं ये किसका बनेगा आपके पास में, ये हो गया आपके पास ट्वेंटी सिक्स, ये हो गया आपके पास बेटा चार चौके फोर्टी टू, ये हो जाएगा आपके पास में ट्वेंटी। क्लियर। सो यहाँ पे अपने पास में वैल्यू क्या हो गई, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन करनी सिखाई थी मैंने, टू डिजिट मल्टीप्लिकेशन, या जो ट्रिक्स हैं वहां से आप ले सकते हो, multiplication tricks, square root tricks, square tricks, सारी की सारी मैंने प्रोवाइड करी। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो गया आपके पास में, ये हो गया आठ और दो दस, नौ और दो ग्यारह और एक बारह, ठीक है, two twenty four will be the correct answer. क्या आ जाएगा आपके पास, टू ट्वेंटी फोर। ओके, हाँ जी बताओ, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो इसके अंदर? बिल्कुल क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, हाँ जी नेक्स्ट करेंगे सभी। देखो क्या आ रहा है, कैसे करेंगे, सिंपल है, पहले सारी की सारी वैल्यूज को सिंपल फॉर्म में आप कन्वर्ट करोगे। सिंपल फॉर्म में अगर हम इसको देखते हैं, सिंपल फॉर्म में देखते हैं, देखिए क्या लिखेंगे इसको हम, ये हो गया आपके पास five by twenty five into nine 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 है बेटा। तो अब इसको आप क्या लिख सकते हो, पॉइंट नाइन नाइन है, वन इन वन इंक्रीज करेंगे, that means it will become one thousand, yes one thousand.
plus one by five into four forty five हो जाएगा ये आपके पास। This will be six fifty five, six fifty five. Done. अब देखो ये हो गया आपके पास two hundred eighty nine plus six fifty five, just add up and you will get the answer. Okay, ये हो जाएगा आपके पास में, आई विल, uh, से nine five four, तो answer will be option B, option B will be the correct answer. Okay, next देखिएगा, नेक्स्ट क्या है, thirty four point six seven percent of two eighty nine point nine nine plus thirty two point zero two three percent of three forty five. Okay, simple question है, सिंपल क्वेश्चन है, आई होप सभी कर लेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करोगे, यस thirty four point six seven percent है, है ना, तो हम इसको डायरेक्टली क्या लिखेंगे, thirty five percent of two ninety plus thirty two percent of three forty five. और ये परसेंटेज का मैंने आपको Simplification में भी बताया, अगर बेटा दो जीरोस आ रही है देन डायरेक्टली आप परसेंटेज के साथ कैंसिल आउट कर लो, ठीक है। अगर दो जीरोस आ रही है तो डायरेक्टली आप परसेंटेज के साथ में कैंसिल आउट कर लो। अब यहाँ पे भी देखो, जैसे अगर सिंगल जीरो आ रही है तो हम ये एक तरह से बन क्या रहा है, हाँ जी, अगर हम डायरेक्टली यहाँ पे वैल्यू देखें तो हमारे पास में वैल्यूज बेटा क्या बन रही हैं, यहाँ पे इसको आप ऐसे कह सकते हो ना कि thirty five by hundred into two ninety. Okay, same way अगर हम यहाँ पे कहें तो ये क्या हो गया, thirty two by hundred into three forty five. Okay, तो जो एक जीरो है ये तो हमारे देखा जाए तो ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। सेम वे अगर यहाँ पे भी देखें तो एक जीरो इसके साथ में कैंसिल आउट होगी हमारी, ये फाइव से चला गया हमारा, ठीक है। ओके, अब इसके बाद में इसको करो आप, इसको मल्टीप्लाई करो and divided by ten, simple, and you will get the answer. हाँ जी, कर लेंगे, सिंपल है, क्या बन जाएगा ये देखो, अगर हम नियर अबाउट की बात कर रहे हैं तो नियर अबाउट में बेटा देखो ये हो जाएगा आपके पास में, आ, यस सेवन हंड्रेड है तो सेवन हंड्रेड में भी आपके पास में वैल्यू जाएगी, ये जाएगा आपके पास में थोड़ा ठीक है छियानवे, दैट मीन्स टेन, तो ये जो वैल्यूज है टू हंड्रेड के नियर अबाउट बनेगी, है ना। देखो टू हंड्रेड के नियर अबाउट वैल्यूज बनेगी, तो टू नियर अबाउट में हमारे पास में टू हंड्रेड के नियर अबाउट क्या बन रहा है, दो सौ बारह, so you will take it. Okay, simple. Next देखिएगा।
कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। देखो अगर मान लो थोड़ा सा भी आपको लगता है ना तो आप ज्यादा वो करने के लिए इसको ऐसे भी कर सकते हो। देखो और अब इसको इजी तरीके से मैं आपको बताऊं, देखो यहाँ पे बेटा जीरो है, इसको ले लो आप थर्टी परसेंट, ठीक है, इसको हमने थर्टी परसेंट ले लिया, इसको भी थर्टी परसेंट, सिंपल। अब ये जो जीरोस हैं ये हमारे पास में कैंसिल आउट हो जाएंगे। अगर यहाँ पे इसको थर्टी परसेंट ले लो, इसको थ्री फिफ्टी ले लो, बस, अब तो और भी इजी हो जाएगा। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे देखो ना कितनी ज्यादा डिफरेंस ऑप्शंस के अंदर, four hundred, four hundred, five hundred, three, तो जो दो सौ के आसपास की अगर आपकी वैल्यू आएगी तो आपको अप्रोक्सीमेट वैल्यू फाइंड आउट करना है, यहाँ पे एग्जैक्ट नहीं फाइंड आउट करना। ओके, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, thirty percent, thirty percent of five sixty. तो अब जैसे लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको तो कहा कि थर्टी परसेंट ले लो, तो उसका कारण क्या है कि जब जीरोस आते हैं तो परसेंटेज से जीरोस को कैंसिल आउट करना अपना इजी हो जाता है, इजी हो जाता है। ओके, अब यहाँ पे देखिए क्या है वैल्यूज, ये बेटा इसके साथ में ये कैंसिल आउट हो गया सीधा, तो ये हो जाएगा छह तिया अट्ठारह और पांच तिया पंद्रह और एक सोलह। अगर हम यहाँ पे देखें तो एक तो जीरो ये है, दूसरी जीरो पांच और दो के साथ कर दो, क्लियर, कितना आ गया ये आपके पास में, ये हो जाएगा आपके पास सीधा नौ सात तिरेठ, सात तिया इक्कीस, इक्कीस और छह सत्ताईस परसेंटेज ऑफ। अब यहाँ पे भी देखो एग्जैक्ट वैल्यू का अगर आपको लगता है तो हमें पता है परसेंटेज को जीरोस के साथ में कर लेते हैं, इसको सेवनटीन हंड्रेड ले लो, कोई इश्यू नहीं है। ओके, सेवनटीन हंड्रेड लेंगे तो ये इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया सीधा, वैल्यू यहाँ पे क्या बच जाएगी आपके पास में, सीधी सेवनटीन बच जाएगी। हो गया इजी। जरूरी नहीं है कि बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट आपने कंसीडर करना है, क्योंकि जो आंसर आंसर भी बेटा फिर नियर बाई आएंगे, फिर एग्जैक्ट वैल्यू में आंसर नहीं आएगा, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये हो गया आठ और तीन ग्यारह, सात और छह तेरह और एक चौदह, तीन और एक चार। अब यहाँ पे अगर हम वैल्यू लें तो देखो ये क्या बन जाएगा आपके पास में, हाँ जी सतारह से सतारह दूनी चौंतीस, ठीक है। और फिर उसके बाद में यहाँ पे देखो अपने पास जो नियर अबाउट वैल्यू जाएगी तो ये हो गया बेटा अपने पास में सत्रह पाँच पचासी है ना, ट्वेंटी फाइव के नियर बाय अबाउट जा रही है वैल्यू, ठीक है, अप्रोक्सीमेट ट्वेंटी फाइव जा रहा है, यस। अब यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं बन रही, अप्रोक्सीमेट ट्वेंटी फाइव हम कह रहे हैं। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव के अप्रोक्सीमेट मुझे दो वैल्यूज दिख रही है आंसर के अंदर, दो वैल्यूज दिख रही है। अब मैं इसको अंदर से किसको सेलेक्ट करूं, द थिंग इज व्हाट कि किसको सेलेक्ट किया जाए, तो सेलेक्ट किसको करेंगे। अब यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे वैल्यूज क्या करी थी, इधर से हमने इसको इस साइड से कम किया था। अगर यहाँ पे वैल्यू ज्यादा होती, अगर मैं इसको नेक्स्ट लेके एटीन करती, एटीन करती तो वैल्यू हमारे पास में क्या आती, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री के नियर अबाउट वैल्यू आ जाती, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास में आंसर जो बन जाएगा that will be twenty two, yes twenty two will be the correct answer. Done.